कभी कभी तो डॉग इतना ज़्यादा एग्रेसिव हो जाता है कि घर के लोगों को ही पागल कर देता है या फिर बाहर के लोगों को कभी आने ही नहीं देता है। ऐसे कंडीशन में बहुत बार ये सजेशन मिलता है कि उसका ऑपरेशन करवा दिया जाए, मतलब कि वो जो बच्चा पैदा कर रहा है या फिर कर रही है उसका न्यूटर या स्पेइंग करवा दिया जाए, उसके बाद उसका एग्रेसिव कम हो जाएगा। आज हम बात करेंगे कि क्या उसका ऑपरेशन करवाने से एग्रेसिव बिहेवियर कम होगा। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा। अगर इंसानों का बात करें तो इंसान एग्रेसिव क्यों होते हैं, इंसान गुस्सा क्यों होते हैं? अगर उसके मन का कोई काम नहीं हो रहा हो या फिर उसको कोई चिढ़ा रहा हो, कोई बुली कर रहा हो, या फिर उसका कोई बीपी हाई हो गया हो, या फिर कोई मेडिकल इश्यू हो, अंदर से चिड़चिड़ा हो, तब आदमी गुस्सा होगा या फिर अपना एग्रेसिव बिहेवियर दिखाएगा। अगर यही चीज हम डॉग के केस में पूछे कि कुत्ते एग्रेसिव क्यों होते हैं, कुत्ते गुस्सा क्यों होते हैं, तो हो सकता है कि उस कुत्ते का जो काम करने का मन नहीं है वो करवाया जाए, या फिर जो वो चाह रहा हो, सोना चाह रहा हो या फिर आराम से रह रहा हो, तो उसको डिस्टरबेंस किया जाए, या फिर कोई बाहर का आदमी आकर के उसको डिस्टर्ब कर रहा हो, उसको ये पसंद नहीं हो कि उसके एरिया में कोई आ जाए, मतलब कि डोमिनेंसी हो, या फिर उसको कोई बार बार डिस्टर्ब करता हो, इसी की वजह से तो गुस्सा आता है डॉग्स को। अब कई बार डॉग में हार्मोन भी रिस्पॉन्सिबल होता है गुस्सा लाने में। जैसे कि कई बार क्या होता है कि डॉग मेटिंग करना चाहते हैं, फीमेल डॉग के साथ मेटिंग करना चाहते हैं। अगर आसपास में कोई फीमेल डॉग है ना, तो उसके स्मेल से मेल डॉग मेटिंग करना चाहेंगे। अगर नहीं मिलेगा तो हो सकता है कि उसमें थोड़ा सा चिड़चिड़ापन आ जाए, थोड़ा सा गुस्सा हो जाए। तो यहाँ पे आपको जवाब मिल गया होगा, मतलब कि अगर कोई डॉग इसलिए गुस्सा हो रहा है कि उसको मेटिंग करना है, तो वैसे कंडीशन में अगर आप उसका ऑपरेशन करवाओगे तब आपको रिजल्ट मिल जाएगा। नहीं तो बहुत बार क्या होता है कि डॉग वैसे ही सालों भर एग्रेसिव होते हैं, दूसरे पर एग्रेसिव हो गए, घर के लोग पर एग्रेसिव हो गए, तो ऐसे कंडीशन में ऑपरेशन काम नहीं करेगा। अब दोस्तों, ऑपरेशन करवाने का बहुत सारा बेनिफिट्स है कि फीमेल डॉग्स में पायोमेट्रा नहीं होता है और भी बहुत सारे जो रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो नहीं होगा। मेल डॉग्स में भी क्या होगा कि अनवांटेड लीटर्स को वो नहीं रिस्पॉन्सिबल कर पाएगा, उसके रिलेटेड जो भी उसको प्रॉब्लम होगा या फिर कॉम्प्लिकेशंस होगा वो सब उसके अंदर नहीं होगा। चलिए दोस्तों, ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमें फॉलो कर ले या सब्सक्राइब कर ले। ऐसा ही सब्सक्राइब होगा, सब्सक्राइब करने का एक भी रुपया नहीं लगता है और फॉलो करने का भी एक रुपया नहीं लगता है, और बदले में हमारे चैनल पे ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस आते रहते हैं। दोस्तों, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।